सो, Jaideep का हमने चश्मा हटाने का ऑपरेशन कल करा था कॉन्ट्यूरा विजन टेक्नोलॉजी से।
Yes sir.
And basically Jaideep का रिक्वायरमेंट ये था कि Jaideep का SSC CPO जो सब इंस्पेक्टर एसआई का पुलिस का मेडिकल है वो आने वाला है। एंड उसकी डेट करीब 12 या 15 फरवरी को आ रही है जहां तक हमें पता है।
Yes sir.
तो एक बारी Jaideep बच्चे यहाँ लगाना, कुछ साफ होना शुरू हो रहा है, Very good.
Yes sir.
अभी और साफ हो जाएगा एक दो दिन में। एंड एक बारी हम आपकी नज़र को भी चेक कर लेते हैं, ठीक है बच्चे, आ जाओ। सो ये मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि Jaideep का हमने कल ऑपरेशन करा था SSC CPO SI sub inspector medical के लिए, राइट Jaideep?
Yes sir.
ठीक है। अब देखिए एसआई के मेडिकल में क्या होता है, वैसे तो ये लोग कहते हैं कि दोनों आंखों में नज़र आपकी अगर सिक्स सिक्स परफेक्ट हो जाए तो, तो हम बहुत ही खुश हैं।
Hmm.
लेकिन उनकी गाइडलाइंस में उन्होंने इतना भी कह दिया है कि जिस हाथ से आप लिखते हैं, सपोज राइट हाथ से लिखते हैं तो राइट आंख की नज़र छः बाय छः होनी चाहिए, और अगर लेफ्ट हाथ से लिखते हैं तो लेफ्ट आंख की नज़र छः बाय छः होनी चाहिए, राइट Jaideep?
Hmm. Yes sir. Yes sir.
तो एक बारी पहले हम चार्ट पढ़ेंगे ऊपर से नीचे तक।
O seven three four five two three seven zero two five four three seven two zero seven three five four zero two seven four five seven three two zero seven.
hmm, hmm, ठीक। लेकिन देखिए एसआई के मेडिकल में दोनों आंखों को इकट्ठे चेक नहीं करा जाता, पहले राइट I को चेक करा जाएगा फिर लेफ्ट आई को चेक करेंगे।
Yes.
एक बार राइट से पढ़ो,
Four five seven three two zero seven.
अब पढ़ो,
Four five seven three two zero seven.
Right. सो दोनों आंखों की विजन हमारी परफेक्ट हो गई है और मेडिकल अभी दस पंद्रह दिन बाद है तो थोड़ा सा विजन हमारी अभी और अच्छी हो जाएगी जब सूजन खत्म होएगी। अच्छा, अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं स्लिट लैंप पे आंख कैसे दिखती है। बच्चे इधर आ जाओ एक बार। देखिए, हालांकि एसआई के मेडिकल में स्लिट लैंप से चेकिंग नहीं होता, वहां पे आपके तीन चेकअप्स होंगे। नजर को चेक करा जाएगा पहले राइट I से, फिर लेफ्ट आई से, कलर विजन को चेक करा जाएगा और टॉर्च लाइट से चेक होगा। फिर भी स्लिट लैंप से मैं आपको दिखा देता हूं कि ये जो हम ऑपरेशन करते हैं ये इस तरह से करते हैं कि आंख में निशान ना आए। तो थोड़ा सा मैं आपको स्लिट लैंप का फोटो भी दिखाता हूं। राइट, सो मैं आपको ये दिखाना चाहता हूं कि कल हमारा ऑपरेशन हुआ था और ये आज सुबह मैं आपको स्लिट लैंप पे पेशेंट को दिखा रहा हूं और आप देख सकते हैं आई जो है वो बिल्कुल क्लीन, साफ सुथरी आंख, बिल्कुल चिट, आंख में कहीं भी कोई निशान नहीं है जिससे किसी को शक भी हो कि ऑपरेशन हुआ भी था। ऐसे मैं आपको लेफ्ट आई दिखाता हूं। सो अगेन लेफ्ट आई में देख सकते हैं कल ऑपरेशन हुआ है और आज हम आपको दिखा रहे हैं और बिल्कुल साफ सुथरी आंख है, मतलब आंख में निशान आता ही नहीं है कि वहां पे कोई चेक कर भी ले तो उसको पता लगे कि ऑपरेशन हुआ हुआ है। तो इस तरह से जब भी हमारे पास मेडिकल्स के लिए बच्चे आते हैं तो हम स्पेशल तरीके से इन ऑपरेशंस को करते हैं कि आंख में निशान वगैरह ना बने, नज़र बिल्कुल परफेक्ट हो, ताकि मेडिकल में कभी भी कोई टेंशन ना आए।